नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का दूसरे भाग में उत्तर प्रदेश राज्य पर आधारित प्रश्नों में, और उम्मीद करते हैं पहला भाग आप लोगों ने याद कर लिया होगा। तो आपके एग्जाम में अहम रोल निभाएगा ये उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्न, तो इनको भी तैयार कर लेंगे आप लोग। ये दूसरा भाग है और इसमें पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के प्रथम ऊर्जा पार्क की स्थापना कहाँ की जा रही है? तो इलाहाबाद में। कुछ केंद्र हैं, केंद्र का मतलब शहर और वहाँ से संबंधित उद्योग है जो हमेशा ही पूछे जाते हैं। तो इसमें कानपुर विस्फोटक के लिए प्रसिद्ध है, बाराबंकी पॉलीफाइबर, मोदीनगर रबड़ के लिए, आंवला उर्वरक के लिए फेमस है। इसमें रेणु रेणुकूट एल्युमिनियम के लिए, ऋषिकेश एंटीबायोटिक, मेरठ खेल के सामान के लिए, अलीगढ़ ताले के लिए, तो अलीगढ़ आप याद रखना मेनली, और फिरोजाबाद याद रखने की ज़रूरत है, और मेरठ खेल का सामान, कानपुर चमड़े का सामान, नजीबाबाद प्लाईवुड, सहारनपुर कागज़ और लुगदी, खुर्जा मृतिका शिल्प, जलेसर ढलवा घंटियाँ, अलीगढ़ के ताले, मुरादाबाद पीतल के बर्तन, टांडा विद्युत करघा के उत्पाद, वाराणसी लकड़ी के खिलौनों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है, मथुरा पीतल की मूर्तियाँ ये भी बहुत फेमस है, बरेली दिया सलाई उद्योग, चिनहट चीनी मिट्टी के बर्तन, गोरखपुर टेराकोटा के लिए, सहारनपुर काष्ठ नक्काशी, पीलीभीत खड़ाऊ के लिए, बरेली जरी के लिए, आगरा पर्यटन के लिए, कन्नौज याद रखना, कन्नौज इंपॉर्टेंट है, इत्र तेल के लिए, मिर्जापुर कालीन के लिए ये इंपॉर्टेंट है, नोएडा इंपॉर्टेंट है सॉफ्टवेयर एवं सूचना प्रौद्योगिकी के लिए, वाराणसी रेशम उद्योग, सोनभद्र चूना पत्थर, ललितपुर तांबा और यूरेनियम, ये याद रखना यूरेनियम के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है उत्तर प्रदेश का? ललितपुर। उत्तर प्रदेश में चमड़ा उद्योग के प्रमुख केंद्र आगरा एवं कानपुर हैं। सोनभद्र कोयले के लिए भी फेमस है, मिर्जापुर बलुआ पत्थर के लिए, इलाहाबाद सिलिका बालू के लिए। तो इसमें आपको सभी नहीं याद रखने हैं, अगर आप जानकारी के लिए याद करना चाहते तो याद कर लीजिए, वरना जो हमने टिक लगाए हैं उनको आप याद कर लेना। कुछ क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में ग्राम प्रधान का चुनाव कैसे होता है? तो पंचायत की सीमा क्षेत्र के निर्वाचन सूची में सम्मिलित सभी निर्वाचकों द्वारा इसी क्षेत्र के निर्वाचकों में से ग्राम प्रधान का चुनाव होता है।
किशोरी शक्ति योजना किस राज्य में चलाई गई थी? uttar pradesh में। गैंडे को पुनर्वासित करने का कार्य किस राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है? दुधवा नेशनल पार्क में। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार uttar pradesh में पुरुष साक्षरता का प्रतिशत सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट। 2011 की जनगणना के अनुसार uttar pradesh का कौन सा जिला सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व धारण करता है? गाजियाबाद। uttar pradesh का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला लखीमपुर खीरी। uttar pradesh में 2011 की जनगणना के अनुसार अधिकतम घनी आबादी और न्यूनतम घनी आबादी वाले जिले कौन से हैं? तो अधिकतम घनी आबादी वाला जिला गाजियाबाद है और न्यूनतम घनी आबादी वाला ललितपुर है। जनगणना 2011 के अनुसार uttar pradesh का सबसे कम साक्षर जिला है श्रावस्ती। कुछ जिले हैं और उनके मुख्यालय, तो इनको आप याद कर लेना। जालौन का मुख्यालय उरई या ओरई में है, कानपुर देहात का अकबरपुर माती में है, संत रविदास नगर का भदोही में, कुशीनगर पडरौना, सिद्धार्थनगर का नौगढ़, अम्बेडकर नगर का अकबरपुर में मुख्यालय है। प्रमुख जनजातियां हैं, इतनी ही आपको याद रखनी है और इन्हीं में से पूछा जाता है। भोक्सा या बुक्सा, भोक्सा या बुक्सा ये बिजनौर की है। खरवार, सोनभद्र, माहीगिर, बिजनौर, थारू महाराजगंज, परहिया, सोनभद्र, भोटिया बाराबंकी, बुक्सा बिजनौर, राजी गोरखपुर, थारू बांदा। ये अलग अलग जगहों पे लिखने का तरीका है और शायद हो गई एक ही चीज, भोक्सा या बुक्सा। सुरहा ताल पक्षी विहार स्थित है बलिया जिले में। uttar pradesh का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार हस्तिनापुर। मेरठ जनपद में आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातत्वीय सामग्री प्रतिबिंबित करती है प्रतिबिंबित करती है हड़प्पा संस्कृति को। uttar pradesh के नामों में परिवर्तन एवं समय। 1836 में uttar pradesh पश्चिमी प्रांत इसका नाम था, रखा गया। आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत 1877 में रखा गया। संयुक्त प्रांत इसको 1937 में कहा गया और फिर uttar pradesh नाम इसका पड़ा 1950 में। uttar pradesh में 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर सड़सठ दशमलव छह आठ प्रतिशत साक्षरता दर है 2011 की जनगणना के अनुसार। इसके अनुसार महिला साक्षरता दर सत्तावन दशमलव दो परसेंट इसमें महिला साक्षरता दर है।
भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्रफल के अनुसार uttar pradesh का स्थान क्या है? चौथा स्थान है। सबसे ज्यादा क्षेत्रफल राजस्थान का, फिर मध्य प्रदेश का, फिर महाराष्ट्र का, फिर चौथे स्थान पर uttar pradesh का। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार uttar pradesh में लिंगानुपात 912 है। वर्ष 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के आधार पर uttar pradesh की जनसंख्या उन्नीस करोड़ अट्ठानबे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस है, जो देश की कुल जनसंख्या का, ये भी याद रखना कि कित-, देश की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत है, तो ये सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनघनत्व आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। uttar pradesh की 2001 से 2011 दशाब्दी, इन 10 वर्षों में जनसंख्या में प्रतिशत वृद्धि कितनी हुई है? बीस दशमलव दो तीन परसेंट। नेक्स्ट है, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार uttar pradesh के सर्वाधिक साक्षरता दर वाले जिले हैं। पहले नंबर पे है गौतम बुद्ध नगर और दूसरे नंबर पे है कानपुर। जनसंख्या की दृष्टि से uttar pradesh का सबसे बड़ा जनपद इलाहाबाद है। कुछ लोकगीत या लोक नृत्य हैं और उनके क्षेत्र हैं। धुरिया लोक नृत्य बुंदेलखंड का है, कार्तिक बुंदेलखंड का है, कर्मा सोनभद्र, धीवर कहार का है, नटवरी पूर्वांचल, बिरहा पूर्वांचल, रसिया ब्रजभूमि का है, आल्हा बुंदेलखंड, कजरी मिर्जापुर, आल्हा महोबा में भी गाया जाता है, देवा बाराबंकी। मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय के नाम से एक अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थान की स्थापना की गई। कहाँ पे? रामपुर में। uttar pradesh में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है कौशाम्बी। गैस आधारित विद्युत संयंत्र है औरैया एवं दादरी में। uttar pradesh में सीमांत कृषक किन्हें कहा जाता है? जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि है। uttar pradesh का पारीछा, ये छा है ऊपर लिखा हुआ है, पारीछा बांध बेतवा नदी पर स्थित है। अब कुछ तीर्थ स्थलों के नाम हैं या मेलों के नाम हैं और कहाँ कहाँ पे होते हैं, इससे भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हर एग्जाम में लगभग एक आध मेले का या इस तरह से मैचिंग करने के लिए आ जाता है। तो चक्र तीर्थ जो तीर्थ स्थल है ये नैमिषारण्य में है। गोविंद देव मंदिर वृंदावन में है। सलीम चिश्ती की दरगाह फतेहपुर सीकरी में है। बौद्ध एवं जैन दोनों के मंदिर कौशाम्बी में है। कौशाम्बी बौद्ध और जैन दोनों धर्मों के लिए प्रसिद्ध है। वृंदावन मंदिर मथुरा में, जेके मंदिर कानपुर में है। विश्वनाथ मंदिर वाराणसी, देवी पाटन मंदिर तुलसीपुर। अब ये कुछ मेले हैं। माघ मेला इलाहाबाद में मनाया जाता है, झूला मेला वृंदावन में, पशु मेला बटेश्वर, देवा शरीफ का मेला बाराबंकी। चौरासी गुंबद तीर्थ स्थल जालौन में है, जामा मस्जिद मुरादाबाद, कामदगिरि पर्वत चित्रकूट में है, घोषिताराम मठ, ये कामदगिरि पर्वत बहुत इंपॉर्टेंट है। घोषिताराम मठ कौशाम्बी, रानाभर स्तूप कुशीनगर, धम्मेक स्तूप, ये भी इंपॉर्टेंट है। सहेत महेत श्रावस्ती में है। कनक भवन अयोध्या में, कालिंजर दुर्ग इंपॉर्टेंट बांदा में है। सैयद सालार मेला बहराइच में मनाया जाता है। पशु मेला बटेश्वर में, ध्रुपद मेला वाराणसी में, गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर, माघ मेला इलाहाबाद। तो ये थे दूसरे पार्ट के क्वेश्चंस और एक आध पार्ट में आपका Uttar Pradesh कंप्लीट हो जाएगा। और उम्मीद करते हैं कि आप लोगों की तैयारी अच्छी तो नहीं होगी क्योंकि बीच में डिस्टरबेंस हो गया था, लेकिन अभी आपके पास समय है तो आप सारे भी सारे विषय जितने भी चल रहे हैं उनको आप और बेहतर तरीके से आप तैयार कर सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो आलसी बनने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग मेहनत करिए और मेहनत करते रहिए। एग्ज़ाम नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं, लेकिन अब इतनी तैयारी कर लीजिए कि आपको एग्ज़ाम के टाइम बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत ना पड़े, केवल रिवीजन ही रिवीजन करना बाकी रहे, उससे आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी और जो भी अच्छे नंबर ले आएँगे उनके लिए बहुत अच्छी बात है। और बाकी अभी टाइम है तो मैं यही कहूँगा कि आप लोग gs स्टडी gs वाले चैनल से gs को तैयार करिए, उसमें विस्तृत रूप से अच्छे क्वेश्चंस हैं डिटेल में। इसमें तो एग्ज़ाम जल्दी था, इस वजह से हमने केवल इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के नज़रिए से आ, कुछ क्वेश्चन ही बताए थे, लेकिन अब आप विस्तार पूर्वक से तैयार कर सकते हैं सभी विषय। तो उसमें अभी तक हिस्ट्री के सारे क्वेश्चंस हम लोग रिवीजन कर चुके हैं, इसके अलावा पर्यावरण के और उसके अलावा कुछ विषय चल रहे हैं और करंट अफेयर्स फिर से उसमें शुरू होने वाला है क्योंकि मार्च अप्रैल का बढ़ चुका है। तो आप इसको ज्वाइन करके बाकी gs की चीज़ें तैयार करते रहिए और उम्मीद करते हैं कि इस भाग में भी आपको अच्छा लगा होगा क्वेश्चंस का कलेक्शन। तो इस भाग में इतना ही। Thank you very much.